हैलो स्टूडेंट्स, वेलकम बैक टु माई चैनल, इंगलिश लानिंग विजॉय। आजकेर क्लासे आमड़ा, विलियाम सेक्स्पियरेलेखा मैगबेथ स्टोरी चीकेई, कोंटिन्यू कोड़े गौल्पुटीर थार्ड पाट्टी पोडवो। आई होप तुम्रा स्टोरी टीर फर्स्ट और सेकेंड पाट्टीके भालो हावे एंज़य कोड़े छो। गौल्पुटीर सेकेंड पाटे आमड़ा देखलाम जे किंग डंकान मैगबेथे कासेले एक रात्री जुन्नों एले मैगबेथ एवं लेडी मैगबेथ डंकान के की कड़े हत्ता कड़ा जाय तार कौस्पीरीसी versão करे लेडी मैगबेथ पोठ में मैगबेथे कास्टी कड़ाते राजि कड़ाते ना पेड़े एक्टि डेगर निये निज़ेए डंकान के मार्ते छोले जाये किन्त आम्रा देखी, सेस पर जोन्द से मार्ते पारे नी। परे, फिरे एर से, मैकबेथे समने जुक्तिर पर जुक्ति खाटिए, मैकबेथ के एकड़कम बाद्धो करे, शे डानकान के हत्ता करते, ताके प्रोडोचीतो करे। अमस्ट आमड़ा देखी एर पड़े मैगबेत राजा के हत्ता कुरते शौफल हाए डानकाणेर मृत्तुर खबोट्टी पे डानकाणेर दुई छेले मैलकॉम एन्ड डुनाल बेन स्कोटलेंड थेके पाली एजाए एबम एर पर मैगबेत स्कोटलेंड राजा हाए एर फले शेई डानी बोनेदेर शेई जे थार्ट पेडिक्षान छीलो जे मैगबेत स्कोटलेंड राजा हावे সেই পেরেডিসেন্টি আমরা দেক্তীই আমরা দেক্তিবাডি আমরা দেক্তে ভাডি অক্খডে অক্খডে আগোম ফোলে জায় 1. Macbeth and his queen could not forget prophecy of the Wired Sisters that though Macbeth would be the king but the children of Banco and not of Macbeth would be the kings after him. जोदियो Macbeth राजा हबेन तार पड तार पुत्रो देर पोडिवर्थते ब्यान कोर पुत्रो राई राजा हबेन डायनी बोने देर एई भवश्रद बनी Macbeth एमंग Lady Macbeth की चुते भूलते पाचिलोना The thought that they had defiled their hands with blood by committing regicide only to place the posterity of Banco upon the throne had rankled within them. लाजाके हथ्ता करे राज रक्ते तादेर हात एकडम कोलुशित होए छे एटा केबल होए छे ब्यान कोर उत्तुरादिकाडिदेर शिंगाशने बशनोर जन्नो एई चिंताटाई तादेर मने काथार मथो बित्ते लागलो So, they decide to kill Banco and his son, Fliance to nullify the prediction of the Wired Sisters ताई तार मने Macbeth एभंग लेडी Macbeth ठीक कर लें जे ब्यान को ओतार पुत्रो Fliance के तार हत्ता कर बेन एभंग डाइन बने दर शेह भविशुद मने तार नस्षात कर देबेन For this purpose, they arranged a banquet to which they invited all the chief thens along with Banco and Fliance एए उद्धे शे तारा एक भोज सबार आयजन कोडे Banco ओ Fliance सहो शकल प्रधान थेनके शेखने आमंत्रन जाना लेन Macbeth appointed some hired assassins hand and visit them on the way Banco and his son were supposed to pass The assassins pounced upon them and killed Banco but Fliance managed to escape जे पथे Banco एभं Fliance आस्ते पडे शेही पथे Macbeth कोईक जन भाराटे गुंडा के तोडिकोड राखलेन एर पड जकन बैनको एभं Fliance सही पद्दी आस्छिलो सही भाराटे गुंडारा तादे रुपड जापिये पडे बैनको के हत्ता कोड़ते पाल्लेओ Fliance किन्दो कोणो मत शेकेंदे के पालिये कैलो Meanwhile, Macbeth and his wife played the role of perfect host with affable and graceful manners that conciliated everyone present in the banquet एदिखे Macbeth evangtastri तादेर अमाईक ओ खुब सुन्दर भद्र आदककादर निखुत अभिनार माद्ध में एक जन आदर्शो ग्रियो कर्ता ओ ग्रियो कर्ती हिशाबे भोज्शवार शकल उपुस्तित जारानगी छिलो तादर्के सुन्दर करे शंतर अक्ते पेरे छिलें नो सुनर दिदी लेमेंट फर इस फ्रेंड हुम ही वास मिसिंग इन दे बैंकोट Macbeth सद अगोष्ट अब बैंको अकुपाइंग दे सीट रिजर्वड फर हिम Macbeth थेन एबं अविजद्दे संगे खोला मने आला पाला चना कर्ते लागलें एबं तार प्रियोतम बंदू ब्यानकोर अणोर अणुपुश्टिद दीते दुखर पकास करते लागलें भोठ्षवाय अणुपुश्टिद बंदुर जन नो धुखर पकास करा सेश होते ही Macbeth हटात करे ब्यानकोर जन निर्दिश्ट चयारे ब्यानकोर भूत के बश्य धाकते तिनी देख लेन। At this horrible sight, his cheeks became white, fair, and he stood quite unmannered, with his eyes fixed upon the ghost. His queen and all other nobles saw nothing, but perceived him gazing upon an empty chair. एई भॉयंकोर द्रिश्चो देखे, भॉय म्यागबेतेर मूख एक दो फैकाश होए गालो। एबॉयं अत्तों तो असिस्ट वहाबे उठे दाडिये एक द्रिश्टी देती निशेई भूतेर दिके ताके एडुलेन। लेडी मैगबेत किंगबा उन्नो भीजात्रा के बोल, फाकाच यारे दिके मैगबेत के ताके थाक देखे देखाचारा और किछुई देखते पेलेन। थे तुक एडेगर देखै देखाचारा और को बेलेलं। ताल येके मने शेईश अव थेंश्टरा बाजोमिदर रा ये जिनिस्टी के मैगबेतेर बिक्षिप तो चिंताहबनार फ़ल हिशावे मने कोल्देन। येवंग लेडी मैगबेथ ताके माने मैगबेथ के तकन बखाबगी कर्ते कर्ते बोल्लेन जे एटा तार सुधुमत्र मनेर भूल डानकान के हत्ता कडा समयो तिनी एकी भाबे कौल पनाये शुन्ने छोडा भीशे थाकते तिनी देखे चीलेन But Macbeth continued to visualize the ghost of Banco and gave no heed to all the noble men, could say and address the ghost with distracted words. Lady Macbeth, fearing the dreadful secret would be disclosed, in great haste dismissed the guests excusing the infirmity of Macbeth. किन्तु Macbeth, ओभी जात बेक्तिर्या के की बोल छेन, शेदिके कोनो भुलुक्केप ना करे, ब्यांकोर भूत के देख्ते देख्ते, तिनी बिविनारकम असम्लम्नो कथावार्टा बोल्ले चोल्लेन। भॉयंकर गोपन सत्तता फास होये जेते पाडे। एई भॉय पे, लेडी Macbeth, Macbeth एर असुस्ततार दोहाई दिये, अते ती देर खुप तारातरी शेकनतेके बिदाय दिलेन। एबाँ भॉद्षवाकेतेनी समप्तो करे दिलेन। Macbeth and his wife had their slips affected with terrible dreams, and the blood of Banco troubled them not more than the escape of fleas, whom they now looked upon as father to a line of kings who would keep their posterity out of the throne. भॉय नक्षब शपनो देखे, Macbeth ओतार स्त्रीर घुम बिगनितो होलो, आर ब्यानकोर हत्तर चे, फ्लियेंसेर पालिये जवा, तादेर अनेक बेशी असुस्तिर कारण बोले मनेहोरते लागलो। तादर काछे, फ्लियेंसेलो एमोनक जन, जार उत्तर अधिकारिदा, Macbeth एर उत्तर अधिकारिदेर बंचीतो कडे राजा हवे। With these thoughts, they found no peace, and Macbeth decided to visit the Heath once more in search of the three wired sisters to know his final outcome. He found them in a cave near the Heath, where they were engaged in preparing their charms, in which they consumed up infernal, spirits, to reveal them futurity. Macbeth, शेई प्लांतोरेर काछाकेची एक्टी गुहाए, तादर देख्ते बेलेन। तारतकन भविश्वत्वनी जानार जन्नो अशुबो शोक्तिके आहवान जानाते जादुमंत्र पराड आयजन कर छिलो। Their horrid ingredients were toads, bats and serpents, the eye of a newt, the tongue of a dog, the leg of lizard, the wing of a night owl, the scale of a dragon, the tooth of a wolf, the mummy of a witch, the root of hemlock, the gall of a goat, the liver of a Jew, and the finger of a dead child. शेई आयजनेर विवत्षो उपादानुगुलो छिलो, कोला बैंग, बादूर, साप, गिर्गिटी चोक, कुकुरेर जीव, टिक्टिकीर पा, प्याचार डाना, ड्रागोनेर आस, नेकरेर दात, डाइनीर ममी, हेमलक गाचेर शिकर, छागोनेर पित्ती, इहुदिदेर जक कृत बालिवर, एबग, मृतो शिशूर हातिरंगूुल। All these wires set on to boil in huge cauldron, which was cooled with baboon's blood. To these they poured in the blood of a sow that had eaten her young, and they threw into the flame the grease that had sweatened from a murder's goblet. By these chants, they bound the informal spirits to answer their questions. Macbeth demanded to know from them whether he would have his doubts resolved by them or by their masters, the spirits. He was not daunted by the ceremonies that he saw and boldly said, Where are they? Let me see them. So, they called the spirits. Macbeth, he said, that if they were to go to the same time, they would go to the same place. In this situation, the first time the Macbeth said, There were three of them. The first one looked like an armed head, called Macbeth by name, and told him, Beware of the Thane of Five. Macbeth thanked him for the caution. He was envious of Macduff, the Thane of Five. The second spirit aroused in the likeness of a bloody child. He called Macbeth by name, and told him, To have no fear of death, but to laugh and scorn at the power of man, born naturally, born of a woman's womb. This is the fact that the Macbeth is the fact that this man was a man who was born. This is the one who was born of Macbeth. Well, the fact that the Macbeth is a man who was born, the most important, the fact that the Macbeth is born. भॉय ना पाए। भॉय पावर किया छे किन्तु आमी दिगुन भावे निस्चिन्त होते चाहाई। A spirit aroused in the form of a crown child with a tree in his hand. He also called Macbeth by name, comforted him against conspiracies and told him that he could never be vanquished until the woods of Venom to Dancinan Hill would come against him. गाचेट डाल हाते एक्टी मुकूट पड़ा सीशुर मतो देखते आयक्टी आत्ता म्यागबेते सम्नेस पस्टो होलो। शेव म्यागबेतेर नामधोरे डेके तार बिरुद्धे चला सर्जंत्रो निये ताके आशोस्त करलो। योंग बोल्लो जे जतक्षन ना बार्नाम बनुहुमी तार बिरुद्धा चरण कोडे डांसिनान पाहाडे उठे आश्चे ततक्षन म्यागबेत परजित हवेन्ना। को एच एचा बन्वी तार बार्नाम जेक एचे के बन्हाड़ साहँ को करेंजित्धा, तक्षन मेट मोड़ाने विता इकान आशोस्त करमाड़ करते पराव यो खिन कोडें, इन तर बिरुद्धा में लिएकी कान एचाना, इस वे बनौना कों रिए सcza वेचा हैं तार्ना ए गोविरे आबद्धो बनुहुमिर शीकर उपड़े ताके चलमान करवे के एई खमता कार आछे आमी देखते बाच्छे आमार सहाविक आयूनिये आमी बाजबो भाणकर मृत्तु ता कखर नोई छोटो कड़े जीते पाडवे ना तुम्रा जखन आमाके एतो कथा बोलते पाल किरा कोखनो एई राज्यो साशन कोड़े कीना एक अथरी तम्रा पड़िश्कार कड़े आमाके जानाओ। Here the cauldron sank into the ground and a noise of music was heard and eight shadows like kings passed by Macbeth and Banco was the last figure, all smeared with blood and smiled at Macbeth. शेही खने, शेही कराइटा माटिर मद्दे ढुके गालो एबंग बाजना सब्दो सुनाजिते लगलो एबंग राजारमातो देखते आक्टी छाय मूर्ती Macbeth पास दिये चोले गालो सेश मूर्तिटी छिलो ब्यांकोर, साडा गाये तार रखतक तो खतो Macbeth देखित आकिये शेहास छे ब्यांको बोर एक ग्लास, which showed the figure of many more and pointed to the images. Macbeth realized that these were the posterity of Banco who should reign after him in Scotland. The three witches danced with a sound of soft music and making a show of duty and welcome to Macbeth vanished in the air. Macbeth बुस्तेपालने जे, एई छोबी गुल होलो, ब्यांकोर उत्तरदीकारी देर छोबी. जाडा Macbeth एर पर स्कोटलेंडे सिंगाशने बोजबे. तोखन डाइनी तिन्योन, म्रिदू बाजनात ताले नास्ते लागलो. एबंग तार पर तारतादेर कर्तवबो, शेश होएगे चे एमन भोंगी देखिये, Macbeth के ओभिनोंदान जानिये, आस्ते आस्ते हावार मद्दे मिलीए गयलो. ओके, आजकेर क्लास्ती ताहोले, एच रुख पर जुन्दोई थाकलो. क्लास्ती भालो लागले, तुमादेर चैनल English Learning with Joyke, सब्सक्राइब कोडे, बेल आइगन्टी अफकोर्स मने कोडे, प्रेस कोडे डेखो. और कोथाब उस्ते अस्विधा होले, वीडियो टीर कॉमेंट सेक्षने आमाई पूस्णो कोडो, आमें तुमादेर अभश्च्वाई पूस्णों गिलो रिप्लाई देवो. सो, टेक क्यार, गुडबाई.